Hello everyone, this is Yogesh Kumar and I welcome to you all Sarit classes. Students, अभी तक हमने फर्स्ट टू लेक्चर्स में अभी हमने देखा था जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड था हमारे constitution का, कैसे ब्रिटिशर्स ने हमारे जो एक्ट्स पास किए थे उनका इम्पैक्ट हमारे constitution पे क्या आया था, ये हमने फर्स्ट टू लेक्चर्स में जाना। अब हम जानेंगे कि जो हमारा constitution था, क्लियर, इसका बनने का पीछे कितने लंबे चौड़े जो प्रोसेस थी, आज हम वो देखेंगे। सो, जो अब आने वाले दो तीन जो नेक्स्ट लेक्चर्स होंगे ये थोड़े बेसिक लेक्चर्स होंगे और ये इंपॉर्टेंट भी होंगे, क्योंकि जो आपके लेक्चर्स अभी मैं करवाऊंगा नेक्स्ट टू थ्री लेक्चर्स, इसमें से कोई भी एग्जाम आप पिक कर लेना, उसमें से क्वेश्चंस आते ही आते हैं, क्लियर, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो। ओके, अब देखिए ये जो आपको मैं टॉपिक करवाऊंगा अभी टू थ्री नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर, ये बेसिक होगा और इसमें ना आपको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन भी सुनने को मिलेगी, क्लियर। तो ये मैंने आपको आज का जो एजेंडा है हमारा ये मेंशन किया हुआ है, क्लियर। तो ये मैं आपको एक एक पॉइंट जो है सारे आपको एक्सप्लेन करूंगा कैसे जो हमारा constitution है वो बना, क्लियर। उसके बाद अभी मैंने आपको क्या बताया था कि हम जो मॉड्यूल है वो indian polity अभी क्या स्टार्ट किया हुआ है। ये मैंने आपके लिए अभी इंडिया का मैप बना के रखा हुआ है ताकि जो मेरा बनाने का जो टाइम है वो सेव हो जाए, क्लियर, और आपका जो है वो भी टाइम सेव हो जाए। ये क्यों बनाया है ये भी मैं आपको बताऊंगा, क्लियर। तो देखिए सबसे पहले आज की जो हम शुरुआत करते हैं वो करते हैं हिस्ट्री से थोड़ा सा। देखिए डिमांड जो है, जहां पे मैंने आपको ये असेंबली लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है, Constituent Assembly, क्लियर। जो हमारी संविधान जिसने बनाया था उस असेंबली का नाम है ये। देखिए डिमांड जो है सबसे पहली बार जो हमारा खुद का संविधान बने ये किसने रखे थी। देखिए सब, अगर हम बात करते हैं सबसे पहले तो 1922 में महात्मा गांधी जी ने पूर्ण स्वराज की जो डिमांड रखी थी, क्लियर, उसमें ये बोला था कि जो इंडियंस है हमारा खुद का संविधान होना चाहिए, क्लियर। तो अगर मैं बात करता हूं तो सबसे पहले 1922 में, क्लियर, 1922 में महात्मा गांधी जी ने बोला था कि हमारा खुद का संविधान होना चाहिए। आफ्टर दैट 1934 में M.N. Roy, clear, M.N. Roy ने पहली बार बोला था कि इंडियंस का जो है अपना खुद का constitution होना चाहिए। देखिए M.N. Roy कौन थे, ये जिन्होंने जो इंडिया के अंदर प्री इंडिपेंडेंस से पहले communist मूवमेंट जो स्टार्ट किया था, ये उनके जनक थे, क्लियर। जो communist मूवमेंट इंडिया में स्टार्ट हुआ था ये इन्होंने ही स्टार्ट किया था, क्लियर, बट ये इन्होंने इंडिया से बाहर रह के किया था, इंडिया में नहीं थी उस टाइम ये। उसके बाद 1935 में अब देखिए INC और मुस्लिम लीग, ये हमें पता है उस टाइम दो पॉलिटिकल पार्टीज थी जो कि मेजोरिटी में थी, ठीक है। अब देखिए INC के जो उस टाइम प्रेसिडेंट थे पंडित नेहरू, उन्होंने 1935 में पहली बार बोला था कि इंडिया का खुद का अपना संविधान होना चाहिए। अब देखिए उन्होंने पर दो शर्तें रखी थी। किस शर्तों पे उन्होंने बोला था कि हमारा संविधान होना चाहिए? पहला कि जो संविधान बनेगा वो हमारा इंडियंस के द्वारा खुद का बनाया हुआ होना चाहिए, क्योंकि अभी जो मैंने लास्ट टू लेक्चर्स में आपको क्या बताया था, जितने भी एक्ट्स ब्रिटिशर्स ने पास किए थे उसमें प्रॉब्लम क्या आ रही थी कि वो मेजोरिटी जो रखते थे वो किसकी रखते थे? ब्रिटिशर्स की रखते थे। क्लियर? जिससे होता क्या था, हम जो इंडियंस थे, भारतीय थे, हम डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाते थे, उसमें किसका दबदबा रहता था हमेशा? अंग्रेजों का। क्लियर? तो यहाँ पे नेहरू जी ने क्लियर कर दिया था कि जब हम जब आज़ाद होंगे और जो हम अपने लिए संविधान बनाएंगे उसमें सारा जो दारमदार होगा वो इंडियंस का होगा। क्लियर? उसमें ब्रिटिशर्स का कोई भी पार्टिसिपेशन नहीं होगा। सेकंड, उन्होंने ये बोला था कि जो भी संविधान बनेगा उसमें किसी भी कंट्री का interference नहीं होना चाहिए, यानी कि ब्रिटिशर्स का भी और कोई भी जो थर्ड कंट्री है उसका कोई भी interference नहीं होना चाहिए। क्लियर? ये उन्होंने दो कंडीशंस रखी थी। इसी के कंटेक्स्ट में 1938 में जो INC की वर्किंग कमेटी थी, क्लियर, Indian National Congress की जो वर्किंग कमेटी थी, उन्होंने एक रेजोल्यूशन पास किया, क्लियर, और उन्होंने बोला कि हम जो है अपना खुद का एक संविधान बनाएंगे और उसके लिए उन्होंने अपनी गाइडलाइंस रखी। अब देखिए, ये तो हो गया थोड़ा सा पीछे का हिस्ट्री का। अब बात आती है, जब मैंने आपको 1935 एक्ट करवाया था उसमें मैंने आपको क्या बताया था कि कहीं पे भी ब्रिटिशर्स को ये रियलाइज ही नहीं हो रहा था कि हम जो है इतनी जल्दी, यानी नेक्स्ट 10 टू 12 इयर्स के अंदर हम इंडियंस को इंडिपेंडेंस दे देंगे। उन्हें बिल्कुल भी ये रियलाइज नहीं हुआ था जब ये एक्ट पास किया था। क्लियर? अब देखिए कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे बनते हैं हिस्ट्री के अंदर। 1939 के अंदर हमें पता है वर्ल्ड वॉर टू स्टार्ट होता है। क्लियर? अभी वर्ल्ड वॉर टू जब स्टार्ट होता है तो एक तरफ तो ब्रिटिशर्स जापानीज से लड़ रहे होते हैं, क्लियर, दूसरा इंडियंस अंदर से विद्रोह कर रहे होते हैं, clear, not on the large scale but छोटे छोटे जगह पे। अब देखिए वर्ल्ड वॉर टू के अंदर जब ब्रिटिशर्स के जो सोल्जर्स थे वो डिफीट होने लग जाते हैं, क्लियर, तो वहां पे ये सोचते हैं कि अब हमें इंडियंस की रिक्वायरमेंट है एज ए मैन पावर। लेकिन इंडिया ने इनिशियली वर्ल्ड वॉर टू के अंदर पार्टिसिपेट करने से मना कर दिया था, यानी इनको सपोर्ट करने से मना कर दिया था, क्योंकि इनकी डिमांड क्या थी, आप हमें पहले इंडिपेंडेंस दीजिए और हम अपना संविधान बनाएंगे उसके बाद देखेंगे। क्लियर? लेकिन 1940 के अंदर ये August Offer प्रोवाइड करवाते हैं, क्लियर, August Offer ऑफ 1940, 1940 में, लेकिन ये फेल हो जाता है, ना तो इसको मुस्लिम लीग एक्सेप्ट करती है और ना ही INC. उसके बाद 1942 के अंदर Sir Stafford Cripps, अब ये कौन थे? जो Sir Stafford Cripps थे, ये बेसिकली जो वहां की पार्लियामेंट थी ब्रिटेन की, उनके एक मेंबर थे, क्लियर, उनके कैबिनेट के एक मेंबर थे। Sir Stafford Cripps एक मिशन लेके आते हैं, क्लियर, और वो क्या बोलते हैं कि देखो अभी तो आप हमें सपोर्ट कीजिए वर्ल्ड वॉर टू के अंदर, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि जैसे ही वर्ल्ड वॉर टू फिनिश होगा हम आपको इंडिपेंडेंस दे देंगे और आपको डोमिनियन स्टेटस देंगे। क्लियर? अब देखिए डोमिनियन स्टेटस क्या होता है।
डोमिनियन स्टेटस होता है कि बेसिक से आप छोटा मोटे काम अपनी मर्जी से खुद कर सकते हैं, लेकिन जैसे आपका डिफेंस हो गया, कम्युनिकेशन हो गया, क्लियर, उसके बाद इंटरनेशनल रिलेशंस हो गए, ये जो चीजें हैं वो जो सारे काम होंगे ये कौन देखेगा, क्राउन। यानी कि आप इन चीजों पे तो कुछ नहीं कर सकते, क्लियर। यानी ऑटोनोमस स्टेटस दे दिया जाएगा, आप अपने जो लोकल रूल्स हैं, ऑर्डिनरी लॉज है वो बना सकते हैं, बट बाकी जो मेन, मेन जो है वो आपके फिर भी कौन बनाएगा, क्राउन बनाएगा, क्लियर। अब देखिए जहां पे इंडियंस, यहाँ पे आप डिमांड कर रहे थे किसकी, कंप्लीट इंडिपेंडेंस की, यहाँ पे ये क्या करें आप, हम आपको देंगे डोमिनियन स्टेटस। तो ऑब्वियस है ये जो था क्रिप्स मिशन फेल होना था और हुआ भी वही। तो 1942 के अंदर ना तो इसने मुस्लिम लीग ने इसको माना और ना ही INC ने इसको माना। अब देखिए जब ये फेल हो जाता है तो महात्मा गांधी जी यहाँ पे उनको पता था कि अब बहुत हो चुका है, ब्रिटिशर्स अब नहीं मानने वाले। तो उन्होंने क्या किया, 1942 के अंदर मूवमेंट स्टार्ट किया जिसका नाम क्या था, भारत छोड़ो आंदोलन, और इंग्लिश में क्विट इंडिया मूवमेंट, क्लियर। अब देखिए यहां से अंग्रेजों के और पसीने छूटने लग गए थे कि एक तरफ तो हम World War II की मार झेल रहे हैं, दूसरा अंदर से ये नहीं हमसे संभल रहे हैं अब, क्लियर। तो अब क्या करते हैं 1946 में जब यहाँ पे वॉइसरॉय कौन थे, वेवल, लॉर्ड वेवल, ठीक है। तो वहां पे वो क्या करते हैं कि बोलते हैं कि आप एक मिशन और भेजिए जो कि कैबिनेट डेलीगेशन आए, वहां की जो कैबिनेट है वहां से कोई डेलीगेशन आए जो खुद आके यहाँ पे जो इंडियन लीडर्स है उनको समझाए। अब देखिए कैबिनेट मिशन में बेसिकली क्या था, कैबिनेट मिशन ये इसमें ना बेसिकली आपके वहां की जो पार्लियामेंट थी ब्रिटेन की, उसके कैबिनेट के 3 मेंबर्स आते हैं इंडिया में, जिसमें Sir Stafford Cripps भी साथ में होते हैं। अब देखिए आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि जो Sir Stafford Cripps थे, पहले तो क्रिप्स मिशन लेके आए, ठीक है, प्रपोजल लेके आए, उसके बाद क्रिप्स यहाँ पे भी कैबिनेट मिशन जो 1946 के अंदर आया था, यहाँ पे अगेन वो इसके अंदर आते हैं। तो ऐसा क्या है कि क्रिप्स को बार बार भेजा जा रहा था। देखिए जो Sir Stafford Cripps थे उस टाइम के जो इंडियन लीडर्स थे, क्लियर, जैसे Jawaharlal Nehru जी हो गए, इनके साथ उनकी अच्छी बॉन्डिंग थी, क्लियर। तो वो क्या चाहते थे कि वहां की जो पार्लियामेंट थी कि आप जाइए और आप उनके वहां के लीडर्स को समझाइए, क्लियर, आप कैसे ना कैसे करके उनसे कोऑपरेट करवाइए World War II के अंदर। लेकिन यहां पे मोहम्मद अली जिन्ना अपने एक बात पे अड़ जाते हैं, वो क्या कि हम, हमें चाहिए जो मुस्लिम मेजोरिटी एरियाज है इंडिया के अंदर, वहां पे उनको अलग करके हमें एक इंडिपेंडेंट नेशन चाहिए जो कि पाकिस्तान होगा, और हमें टू Constituent Assembly चाहिए, एक इंडिया के लिए और एक हमारी खुद की, जो हम अपने हिसाब से खुद संविधान बनाएंगे, क्लियर। यानी कि टू Constituent Assembly की डिमांड रखी इन्होंने और टू नेशंस की, यानी कि एक पाकिस्तान और एक इंडिया। अब देखिए यहाँ मैप के थ्रू बता देता हूँ। ये हमारा इंडिया होता था पहले, जो आज पाकिस्तान और ये बांग्लादेश है ना, ये पहले पूरा एक कंप्लीट इंडिया था। क्लियर। अब देखिए मोहम्मद अली जिन्ना का ये कहना था कि ये जो एरिया है मुस्लिम मेजोरिटी, और इधर ये आसाम वाला जो एरिया था, बंगाल, ईस्ट बंगाल वाला, ठीक है, यहाँ पे जो ये यहाँ पे ना वोटिंग करवाई गई, उसमें ना मुस्लिम मेजोरिटी जो एरियाज थे उन्होंने वोटिंग किसकी फेवर में की, जो न्यू नेशन बनेगा पाकिस्तान के, हम उनके साथ मिलना चाहते हैं। क्लियर। तो यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर कौन कौन सी प्रोविंसेस इंक्लूड हुई थी? बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब और N W F, north west frontier province. यहाँ पे आसाम की एक प्रोविंस थी सिलत, क्लियर, वो आपकी इंक्लूड की गई। अब देखिए ये तो हुआ कि मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी काफ़ी डिमांड रखी। अब जो ये आपका कैबिनेट मिशन आया था, इसमें उन्होंने ये वाली जो इनकी कंडीशन थी कि हमें दो असेंबली चाहिए, वो एक्सेप्ट नहीं की गई। क्लियर। तो मोहम्मद अली जिन्ना ने कैबिनेट मिशन और INC ने भी एक्सेप्ट तो किया, बट उनकी जो डिमांड थी वो पूरी फुलफिल नहीं की। क्लियर। अब कैबिनेट मिशन की जो स्कीम थी उसमें उन्होंने क्या बोला था कि आप अपने Constituent Assembly बनाइए और अपने हिसाब से अपना संविधान बनाइए। तो जो हमारी Constituent Assembly बनती है वो किसके अकॉर्डिंग बनती है? वो बनती है according to the cabinet mission. जो स्कीम थी, जो कैबिनेट मिशन आया था उसकी ने जो स्कीम प्रपोज की थी उसके अकॉर्डिंग। क्लियर। यहां से हमारी असेंबली जो है Constituent Assembly बनती है कब? नवंबर 1946 में। देखिए नवंबर 1946 में हमारी पहली बार संविधान बनाने की जो परंपरा स्टार्ट हो जाती है। क्लियर, यानी कि एक नींव रखी जाती है। लेकिन अभी मैं आगे बताऊंगा कि स्टार्ट कब करते हैं हम काम करना। तो यहाँ पे इतना आपको समझ में आ गया कि कहाँ से हमारा जो डिमांड जो है स्टार्ट होती है Constituent Assembly के लिए। क्लियर, यानी कि संविधान बनाने की परंपरा कहाँ से स्टार्ट होती है। ओके, अब हम डिस्कस करेंगे सेकंड पॉइंट कि अब देखिए, अब इंडिया जो टेरिटरी है काफ़ी बड़ी है। देखिए यहाँ आज भी हम देखते हैं जम्मू से कन्याकुमारी और गुजरात से अरुणाचल प्रदेश, आज भी जो है काफ़ी एरिया वास्ट है हमारे पास। तो इसके अंदर डाइवर्सिटी भी उतनी ज़्यादा है। अब ऐसा तो नहीं है कि संविधान बनाने के लिए आप एक ही पर्टिकुलर एरिया से सारे मेंबर्स को उठाओगे और बोलोगे चलो संविधान बना दीजिए, ऐसा तो नहीं होगा ना। तो हुआ क्या, वहां पे ना ब्रिटिशर्स ने जो कैबिनेट मिशन आया था उसमें ना सीटों को बंटवारा कैसे होगा उसका भी प्रपोजल दिया था। क्लियर, उसमें उन्होंने क्या बोला था कि देखिए मान लीजिए जो आपकी टेरिटरी है, क्लियर, अभी इंडिया की, उसके अकॉर्डिंग हम आपको देते हैं 389 सीट्स। कितनी? टोटल 389 सीट्स। अब इनका बंटवारा कैसे होगा, देखिए उन्होंने बोला था कि यहाँ पे ना टोटल टू पार्ट्स में डिवाइड होगा।
296 सीट्स और 93 सीट्स। कैसे कैसे? देखिए जो 296 सीट्स है, मैंने आपको क्या बताया था कि इंडिया के अंदर उस टाइम प्रोविंसेस कितनी थी, टोटल 11 प्रोविंसेस थी, जो कि जिसमें मैंने आपको लास्ट लेक्चर में क्या बताया था, बाई कैमरल लेजिस्लेशन इसमें 6 में स्टार्ट हुआ था। क्लियर, 11 में से 6 के अंदर आपका बाई कैमरल लेजिस्लेशन स्टार्ट हुआ था। तो जो टोटल 11 प्रोविंसेस थी British की, वहां पे तो 296 आपको डिवाइड होंगे, और जो 93 सीट्स हैं ये आपको किसको मिलेंगे, जो आपके प्रिंसली स्टेट्स हैं, प्रिंसली स्टेट्स यानी जो वहाँ पे लोकल रूलर्स आपके रूल कर रहे थे। फॉर एग्जांपल जैसे आपको मैं यहाँ पे, जैसे ये राजस्थान है, क्लियर, अब इस राजस्थान के अंदर मान लो British भी रूल कर रहे थे और कुछ कुछ एरिया थे जैसे बीकानेर, जोधपुर, यहाँ पे आपके लोकल जो वहाँ के प्रिंस थे, रूलर थे, वो भी रूल कर रहे थे। तो अब ऐसा तो नहीं कि आप सिर्फ ब्रिटिशर्स को आप बोलोगे कि चलो ठीक है British, British टेरिटरी है कि आप constitution बनाने में पार्टिसिपेट कीजिए और जो प्रिंस है उनको कोई पार्टिसिपेट नहीं देगा, तो ऐसा तो नहीं होगा। तो इसलिए यहाँ पे 93 सीट्स जो थी, ऐसे जो प्रिंसली स्टेट्स थे उनको बोला कि आप जो है 93 सीट्स आपको मिलती है। क्लियर, अब यहाँ पे जो 296 सीट्स थी, अगेन फर्दर इसको डिवाइड किया जाता है किसमें, इसमें ही बोला जाता है कि 292 सीट्स जो हैं ये तो किसको मिलेगी, जो आपकी British प्रोविंसेस हैं उनको, और जो 4 सीट्स हैं ये मिलेगी किसको, जो चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस हैं, चीफ कमिश्नर जो प्रोविंसेस थी। अब आपके माइंड में आ रहा है ये कौन सी प्रोविंसेस आ गई अब, ठीक है, आपने शायद पहली बार सुन रहे होंगे। देखिए चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस क्या थी, हमें पता है आज जैसे ये वाला जो एरिया है, ठीक है, यहाँ पे क्या है हमारा लक्षद्वीप आइलैंड है, यहाँ पे हम देखते हैं ये यहाँ पे क्या है, अंडमान निकोबार आइलैंड है। क्लियर, अब देखिए ऐसा नहीं कि उस टाइम यहाँ पे कोई भी रूल नहीं कर रहा था, यहाँ पे उस टाइम ब्रिटिशर्स यहाँ पे भी रूल कर रहे थे इन आइलैंड्स के अंदर भी। तो यहाँ पे उन्होंने गवर्नर की बजाय चीफ कमिश्नर अपॉइंट कर रखे थे। क्लियर, तो ऐसी जो चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस थी उनके अंदर उन्होंने बोला कि हम 4 सीट्स देंगे। क्लियर, आप जो आज हमारा constitution है, ऐसा तो नहीं कि अंडमान निकोबार में हमारे कोई रिप्रेजेंटेटिव है ही नहीं वहाँ पे, आज वहाँ पे भी गवर्नमेंट बनती है। क्लियर, और वहाँ पे जो है प्रेसिडेंट और या फिर जो डायरेक्ट अपना रूल करते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे उनको कितनी सीट दी गई थी, 4। तो ये आपको डिवीजन ब्रॉड समझ में आ गया। टोटल कितनी सीटें थी, 389, जिसमें से 296 किसको दी, British प्रोविंसेस को, 93 किसको दी, प्रिंसली स्टेट को, 296 अगेन डिवाइड की जो 11 प्रोविंसेस है उसको, और 4 जो आपके ये चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस थी इनको। क्लियर, ये इतना ब्रॉड समझ में आ गया, वेरी गुड। अब हम डिस्कस करेंगे कि जो ये आपका Constituent Assembly के लिए जो सीटें डिवाइड हुई हैं, ठीक है, इसके अंदर अब कैबिनेट मिशन में और क्या-क्या बोला गया था। देखिए उसमें ये बोला गया था कि जो हम सीटें देंगे, एक तो मैंने आपको नंबर वन बता दिया कि 389 सीट्स थी, क्लियर, ओके। सेकंड उन्होंने ये बोला था कैबिनेट मिशन के अंदर कि जो ये सीटें हैं 389, इसका जो डिवीजन होगा वो होगा अकॉर्डिंग टू दी पॉपुलेशन, ठीक है, यानी कि जिस प्रोविंसेस में जितनी पॉपुलेशन होगी अकॉर्डिंग टू उसको उतनी सीटें मिलेंगी, डिवीजन अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन, यानी जनसंख्या जितनी है आपकी उतनी आपको सीट्स मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल देखिए, इन्होंने ये बोला था कि हर एवरी टेन मिल, वन मिलियन पे, यानी कि हर एक मिलियन पे आपको एक सीट मिलेगी। वन मिलियन हमें पता है कितना होता है, दस लाख के बराबर, क्लियर, टेन लाख, यानी दस लाख अगर आपकी पॉपुलेशन है एक टेरिटरी में तो वहां पे आपको एक सीट मिलेगी, क्लियर। अब फॉर एग्जांपल मान लीजिए पूरे राजस्थान के अंदर उस टाइम आपकी एक करोड़ जनसंख्या थी, ठीक है, मैं जैसे एक एग्जांपल आपको समझाने के लिए, तो इनकी जो प्लान था उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे कितनी सीट मिलनी चाहिए फिर राजस्थान को, राजस्थान को यहाँ पे मिलेंगी दस सीटें, ठीक है ना, क्योंकि वन करोड़ में कितना हो जाता है टेन मिलियन, और वन मिलियन पे इन्होंने क्या बोला था, हमें एक सीट मिलेगी। क्लियर इतना है आपको, वेरी गुड। अब देखिए यहां पे इन्होंने बोला था कि उसके बाद जो हम सीटों का बंटवारा करेंगे वो करेंगे अकॉर्डिंग टू दी जो आपकी कम्युनिटी है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग। अब कम्युनिटी कौन सी कौन सी थी इस time, Muslim, Sikh and general. अब देखिए इसमें जर्नल में कौन कौन आते थे, इन दो को छोड़ के जितने भी आपके धर्म जो भी बच गए कैटेगरी में वो सारे हिंदू, पारसी, जैन, बुद्धिस्ट, वो सब आप किसके में आ जाएंगे, इस वाले में, ठीक है, सॉरी जनरल के अंदर मुस्लिम, सिख और जनरल। उन्होंने ये बोला था जो यहां से इनके नुमाइंदे खड़े होंगे, रिप्रेजेंटेटिव आएंगे, वो यही इलेक्ट करेंगे, क्लियर। अगर मुस्लिम है तो मुस्लिम इलेक्ट करेगा उसको, सिख है तो सिख इलेक्ट करेगा, जनरल है तो उसको जनरल कैटेगरी के ही लोग इलेक्ट करेंगे, भेजेंगे। तो यानी कि इन्होंने ये बोला कि यहां से जो आएंगे British प्रोविंसेस से उनके लिए तो इलेक्शन होगा, क्लियर, और जो प्रिंसली स्टेट से आएंगे उसमें इलेक्शन नहीं होगा, उसमें जो प्रिंसली स्टेट का जो हेड होगा, क्लियर, जो हेड होगा वो नॉमिनेट करेगा, क्लियर। नॉमिनेट मीन्स वो अपने हिसाब से भेजेगा जो उसको अच्छा लगे कि मेरे स्टेट से, जो मेरी प्रिंसली स्टेट प्रोविंस है उसमें से मैं इस बंदे को सोचता हूँ कि इसको ज़्यादा नॉलेज है तो मैं इसको नॉमिनेट करता हूँ और असेंबली के लिए इसको भेजता हूँ, ठीक है, ये प्रोविजन था। अब जैसे मैंने आपको बताया कि जो आपका ये था British प्रोविंसेस, इसके अंदर से तो आपको मैंने क्या बताया था, इलेक्शन होंगे। अब ऑटोमेटिक इलेक्शन होंगे तो इलेक्शन भी कब हुए ये बताता हूं अभी मैं। देखिए इलेक्शन जो है आपके ये हुए थे जुलाई और अगस्त, दो महीने चले थे 1946 में। जब इलेक्शन हो जाते हैं, कैंडिडेट सेलेक्ट किए कर लिए जाते हैं, यहाँ पे तब बनती है हमारी 1946 के अंदर नवंबर में क्या, Constituent Assembly. क्लियर। अब देखिए जो ये असेंबली के इलेक्शंस हुए थे, ऐसा नहीं था कि डायरेक्ट इलेक्शन थे, क्लियर, ये थे इनडायरेक्ट इलेक्शन। यानी कि मान लो मैं खड़ा हुआ, मुझे अब जो उस टेरिटरी की जो प्रोविंसेस थी British की, वहां के जो मेंबर थे प्रोविंसेस में, वो मुझे वोट करके तब मुझे आगे भेजा जाता था, ठीक है। तो ये थे इनडायरेक्ट इलेक्शन का मेथड। यानी कि यहाँ पे जैसे हम मान लीजिए, मैं राजस्थान की एग्जांपल देता हूँ, जैसे उस टाइम एक करोड़ लोग थे, ऐसा नहीं है कि एक राजस्थान से अगर दस सीटें उनको मिली है और दस जो इनके रिप्रेजेंटेटिव वहाँ गए असेंबली के अंदर, तो एक करोड़ लोगों ने डायरेक्ट वोट नहीं किया था इन दस लोगों को, क्लियर। जैसे आज हम करते हैं इलेक्शंस में, ऐसा नहीं था उस टाइम। उस टाइम क्या होता था, मान लीजिए जो राजस्थान की प्रोविंस थी उस टाइम, जो British उस टाइम रूल कर रहे थे, उसके अंदर मान लीजिए सिक्सटी मेंबर्स ऑलरेडी प्रोविंसेस के अंदर लॉ बनाने का काम करते थे। अभी सिक्सटी मेंबर्स वोट करते थे इन टेन सीटों के लिए, क्लियर। तो ये क्या हो गया, इनडायरेक्ट हो गया ना। यहाँ पे ये इनको इलेक्ट करते थे, ये इलेक्ट करके भेजते थे। जैसे आज हमारा प्रेजेंट का इलेक्शन कैसा है, इनडायरेक्ट इलेक्शन है। सिमिलरली यहाँ पे भी कैसा इलेक्शन हुआ था, इनडायरेक्ट इलेक्शन, क्लियर। लेकिन इनडायरेक्ट इलेक्शन के होते हुए भी हमारा देखिए कितना ब्रिलियंट उस टाइम इलेक्शन हुआ था, जो कि ऐसा नहीं था कि कम्युनिटी के कोई भी रिप्रेजेंटेटिव वहां पे ना गया हो। देखिए चाहे वो सिख हो, क्लियर, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो जैन धर्म का हो, बुद्धिस्ट हो, हर एक कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेटिव हमारे असेंबली के अंदर वहां पे आपको मिलेगा, क्लियर। तो इससे हमें क्या पता चलता है, बेसिक से हमारा इलेक्शन इनडायरेक्ट था, बट हमारे जो असेंबली थी उसमें ऐसा नहीं था कि सिर्फ हिंदू बैठे हुए थे या सिर्फ हिंदू और मुस्लिम थे और कोई कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेटिव नहीं था, क्लियर। यानी ऐसा मेक इंश्योर किया गया था उस टाइम कि जितने भी रिप्रेजेंटेटिव आए वो सबको रिप्रेजेंट करे, हर कम्युनिटी के मेंबर को रिप्रेजेंट करे, क्लियर, ओके। अब यहाँ पे एक चीज आपको याद रखनी है, जो हमारी असेंबली थी Constituent Assembly, उसमें जो मेंबर गए थे, ठीक है, उस टाइम जो मेंबर थे असेंबली के अंदर, उस टाइम के जितने भी फेमस पर्सनैलिटीज थी वो सब थे उसमें, जैसे Pandit Nehru, Sardar Patel, clear, doctor B R Ambedkar, ये सब उसके मेंबर थे असेंबली के। लेकिन सिर्फ एक शख्सियत को छोड़ के जो उस टाइम की फेमस थी, any guess? Okay, so that is Mahatma Gandhi. देखिए जो महात्मा गांधी जी थे वो कहीं ना कहीं थोड़े बहुत खुश नहीं थे, क्लियर, जो constitution बनाने का प्रोसेस उससे, इसलिए उन्होंने पार्टिसिपेट करने से मना किया था। तो महात्मा गांधी आपको याद रखना है इकलौती ऐसी उस टाइम की शख्सियत थी जिन्होंने हमारे Constituent Assembly में उनके मेंबर नहीं थे ना उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, क्लियर। चलिए अब हम नेक्स्ट पॉइंट पे बढ़ते हैं अपने, वो है ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सीट्स हो गया हमारा। अब आते हैं वर्किंग ऑफ द असेंबली कि इन्होंने स्टार्ट कैसे किया। अब एक बार मैं ये मैप भी इरेज कर देता हूं ताकि मुझे और स्पेस मिल जाए लिखने के लिए।
देखिए वर्किंग ऑफ द असेंबली। अब आप मुझे एक बात बताइए, जब आप स्टडी करते हैं तो ऐसा तो नहीं है कि आपने डायरेक्ट बुक उठाया और कुछ भी आपके मन में आया और आपने पढ़ना स्टार्ट कर दिया, ऐसा तो नहीं करते हो। पहले आप सोचते हो माइंड के अंदर कि आज मुझे क्या पढ़ना है, क्लियर। आप फिर पर्टिकुलर उस सब्जेक्ट की बुक उठाते हैं, यानी आपके माइंड में एक गोल बनता है, फिर उस गोल के अकॉर्डिंग आप काम करते हैं, यस और नो। अब सिमिलरली जब वर्किंग ऑफ द असेंबली थी तो ऐसा तो नहीं है कि वो डायरेक्ट अपना सिंपल चलो अभी काम करते हैं, ऐसा तो नहीं था ना भाई, उनको कुछ गाइडलाइंस कुछ गोल तो बना के दिया जाएगा। तो उसके लिए पहले मेंबर्स तो फिक्स हो जाए कौन कौन होगा। तो सबसे पहले बात आती है अभी प्रेसिडेंट कौन होगा, ठीक है, कौन हमें इंस्ट्रक्शन देगा, ये भी तो डिसाइड होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले जो चेयरमैन था इसका इलेक्शन अभी से नहीं हुआ था, क्लियर। असेंबली हमारी अनाउंस कब हो गई थी, नवंबर 1946 में, लेकिन चेयरमैन अभी से इलेक्ट नहीं हुए थे, मेंबर इलेक्ट हो चुके थे। अभी मैंने आपको लास्ट पॉइंट में बताया था कि जो इलेक्शन हो तो गए थे, मेंबर इलेक्ट हो गए थे, बट चेयरमैन अभी से इलेक्ट नहीं हुए थे। तो हुआ क्या, यहाँ पे हमारे जो असेंबली के मेंबर्स थे उन्होंने क्या डिसाइड किया कि फ्रेंच प्रैक्टिस को फॉलो करते हुए, ठीक है, उस टाइम जो फ्रांस कंट्री थी उस टाइम, अभी भी है फ्रांस तो, लेकिन फ्रांस में उस टाइम क्या प्रैक्टिस फॉलो की जाती थी कि जो सबसे बड़ा इंसान होगा, जो सबसे बड़ा व्यक्ति होगा, according to the age, not experience, age के अकॉर्डिंग जो उम्र में सबसे बड़ा होगा, क्लियर, उसको हम क्या बनाएंगे, प्रेसिडेंट। और यही हमारे उस टाइम असेंबली के जो लोग थे उन्होंने भी यही किया कि जो सबसे ज्यादा एज में बड़ा है उसको हम क्या बनाएंगे, प्रेसिडेंट। ये डिसाइड किया था। लेकिन उन्होंने ये बोला था ये जस्ट और जस्ट जब तक के लिए है जब तक हमारे पास परमानेंट प्रेसिडेंट नहीं मिल जाता हमें, ठीक है। यानी कि मैं कह सकता हूं कि ये कैसे थे, टेम्परेरी प्रेसिडेंट थे, ओके। और ये कौन थे जो पहले टेम्परेरी प्रेसिडेंट असेंबली के बने थे, वो थे doctor Sachchidananda Sinha, doctor Sachchidananda Sinha, clear. लेकिन कुछ समय बाद अब इलेक्शन हुआ, हमें प्रेसिडेंट मिला जो कि परमानेंट नेचर में थे। वो कौन थे, जो मैं आपको हिंट भी दे देता हूं, अगर आपको पता है तो वेरी गुड, आप मुझे कमेंट में भी बता सकते हैं। देखिए फर्स्ट प्रेसिडेंट जो थे हमारे इंडिपेंडेंट इंडिया के, वो ही हमारे यहाँ पे क्या बने थे, permanent chairman, permanent president, clear. कौन, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, क्लियर। ये हमारे Constituent Assembly के परमानेंट चेयरमैन बनते हैं आगे चलकर, ओके। यहां तक क्लियर है आपको, शाबाश, वेरी गुड। अब उसके बाद यहां पे असेंबली के अंदर हमें प्रेसिडेंट मिल गया है। अब यहां पे दो वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन और हुआ था, ठीक है, यानी कि इनडायरेक्टली मैं कह सकता हूं कि हमारे असेंबली के अंदर टू वाइस प्रेसिडेंट और थे। कौन कौन थे, एक तो आपके एच सी मुखर्जी, ये थोड़ी सी फैक्चुअल नॉलेज है जो अभी मैं आपको बता रहा हूँ, बट ये ना आपको एग्जाम में कैसे मिलेगा, या तो वो मिलेगी मैच ऑफ द फॉलोइंग कि ये वाइस प्रेसिडेंट थे या नहीं थे, यानी कि मैच ऑफ द फॉलोइंग में, या ट्रू एंड फॉल्स में स्टेटमेंट दी जाएगी, क्लियर, आपको जज करना कि सही है या गलत है, या कोई fill fill in the blank होता है कि यहाँ पे क्या आएगा, क्लियर। तो आपको ये जो नॉलेज है, अभी क्या है, अगर आप लास्ट ईयर का एग्जाम देखेंगे prelims का, तो उसमें क्या था, एग्जाम का नेचर कैसा था, फैक्चुअल प्लस कंसेप्ट दोनों मिक्स थे। तो आपको क्या करना है, ऐसा नहीं कि ओनली फैक्चुअल रट रहे हो या फिर ओनली कंसेप्ट को याद कर रहे हो, क्लियर, समझ रहे हो, दोनों याद होने चाहिए, क्लियर। अगर देखिए जैसे जैसे आगे टाइम निकलता जाएगा, स्पेंड होगा, तो जो कंपटीशन है वो ऐसा तो नहीं कि जो नाइन्टीज़ या टू अर्ली टू थाउजेंड के अंदर होता था कि टू द पॉइंट पूछ लें, ऐसा नहीं होगा ना। तो आपको क्या करना है, कंसेप्ट और प्लस में फैक्चुअल नॉलेज दोनों को एक साथ समझ के करना है, क्लियर। और होगा क्या, देखो आप कोई भी चीज़ है ना, जैसे होता क्या है कि मान लो किसी बच्चों को पॉलिटी में क्या लगता है कि आर्टिकल्स ना याद नहीं होते हैं। अब देखो आर्टिकल मैं मैं इंश्योर करूंगा कि आपको सारे आर्टिकल मैं आपको करवा दूंगा और आपको इस तरीके से कराऊंगा कि आपको उसी टाइम याद हो जाए। अगर नहीं होगा तो मेरी एडवाइस ही रहती है, जिस बच्चे को मान लो अगर कोई भी चीज़ अच्छी नहीं लगती है, ये मैं खुद भी फॉलो करता हूँ। मान लो जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरे को हिस्ट्री एक टाइम पे अच्छी नहीं लगती थी, ठीक है, मुझे बोरिंग लगती थी। मैं क्या करता था, एक बार पढ़ लिया मैंने, एक रीडिंग कर ली, क्लियर, मैंने एक महीने तक उसको उठाता नहीं था, क्लियर। सेकंड रीडिंग ली, फिर उसको दस पंद्रह दिन में नहीं उठाता था। इससे होता था क्या था, माइंड जो है ना हमारा, जो हमारा माइंड है वो रिकॉल स्टोर कर लेता है उसको सबकॉन्शियस माइंड में। आप उसको ना तीन चार पाँच छः जब तक याद नहीं होता है, समझ में नहीं होता, आप है ना दस से ग्यारहवीं रीडिंग पे आओगे ना, जब वो चीज़ें आपको याद होने भी लगेंगे और आपको समझ में भी आने लग जाएगी। ये है हमारे माइंड की पावर, क्लियर। तो ऐसा नहीं है, ये मैं ये तो एकदम कहते हैं ना वर्स्ट सिनेरियो कंडीशन बताइए कि दस से ग्यारह रीडिंग, नहीं तो आप जनरली अगर अच्छे से करोगे ना तीन रीडिंग बहुत होती है या चार, बस इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन आपको क्या ऐसा नहीं कि जब पढ़ रहे हो तो ध्यान कहीं और भटक रहा है आपका, ठीक है। तो अभी मैं आपको क्या बता रहा था, टू वाइस प्रेसिडेंट। ये देखिए बीच बीच में ना कई बार मैं आपको out of the box information इसलिए देता हूँ कि क्या होता है कि देखो पढ़ाते सबको ही है, ठीक है, बच्चे भी पढ़ते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन होता क्या है कि जो छोटी छोटी गलतियां हम कर जाते हैं हमें नहीं पता चलता है, हम किसी चीज़ को बोरिंग समझ जाते हैं। तो वो क्या है कि मेरा यही मतलब फर्ज बनता है कि मैं आपको उन चीज़ों को बताता जाऊँ। देखिए एच सी मुखर्जी थे, दूसरे थे वीटी कृष्णमाचार्य, ठीक है, H C Mukherjee and V T Krishnamacharya. अब उसके बाद चलिए हमारे प्रेसिडेंट भी इलेक्ट हो गए हैं और वाइस प्रेसिडेंट, यानी कि असेंबली अब काम करने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। अब आपके माइंड में ये आना चाहिए, देखिए जैसे आप न्यू ईयर आता है, ठीक है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर होती है, हर एक इंसान अपने आप को ये सोचता है, चाहे बच्चा हो या कोई भी बड़ा हो जो जॉब करता हो, वो एक ना रेजोल्यूशन लेते हैं कि यार कल से नई साल लग रही है और इस साल मैं क्या करूँगा अच्छे से, अगर स्टूडेंट हो मैं इतना पढ़ूंगा इतना पढ़ूंगा कि बस दोबारा पढ़ने की नौबत ही ना आए। क्लियर, ये ऐसे ऐसे रेजोल्यूशन बनाते हैं। लेकिन होता क्या है, पहले दो दिन तो फॉलो होगा, तीसरे दिन आ, कल, ठीक है ना, यानी फिर वो कल कभी आता नहीं है। तो अब मैं ये क्यों बता रहा हूँ, देखो जैसे नाम से यहाँ पे पता चल रहा है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, ठीक है, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन यानी कि प्रण, क्लियर, ऑब्जेक्टिव यानी कि गोल, हमारा जो संविधान बनाने का लक्ष्य क्या होगा, ठीक है, हम कैसा संविधान चाहते हैं ये बताएं, पहले ये तो डिसाइड करो। फॉर एग्जांपल आपने सोचा कि चलो मेरा ना आज मूड है घूमने का, ठीक है, बना लिया, अच्छी बात है, लेकिन आपने ये तो डिसाइड करोगे ना, पहले गोल तो बनाओगे ना, यार घूमना कहाँ है, है? ऐसा तो नहीं कि भी सर्दी है उसके बाद आप सोचोगे कि मैं बिल्कुल एकदम वहां जाऊं जहां पे बर्फ पड़ रही है और रास्ते एकदम क्लोज हो चुके हैं, वहां तो नहीं डिसाइड करोगे। यानी आपके माइंड में क्लियर गोल होगा कि मुझे कहाँ जाना है, ठीक है, आप देखोगे क्या क्या मेरे को ऑब्स्ट्रक्शंस आ सकती हैं, क्लियर। ऐसे ही पंडित नेहरू जी ने, क्लियर, थर्टींथ दिसंबर 1946 के अंदर Constituent Assembly के अंदर ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन लेके आते हैं, क्लियर। अब उसमें ना कुछ पॉइंट्स थे, आपको सारे क्या है कि रटने की जरूरत नहीं है, क्योंकि देखिए ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन क्या होता है मैंने आपको बता दिया कि हम अपना ना टारगेट डिसाइड करते हैं सबसे पहले कि हमारा संविधान होगा कैसा। इस, इसमें उन्होंने क्या बोला था, नंबर वन, आप सिर्फ सुन लीजिए, ठीक है, होगा क्या ये चीजें जो है इसमें कभी एग्जाम में नहीं पूछा कि क्या ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का पार्ट है या नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें मैं बता देता हूँ क्योंकि आगे चल के यही हमारे संविधान का जो है ना रूपरेखा बनती है। सबसे पहले नेहरू जी ने क्या बोला कि जो हमारी Constituent Assembly होगी ये अब एम्पावर है अपना खुद का संविधान बनाने के लिए, और हमें जो हमारी Constituent Assembly होगी वो कैसी होगी, डेमोक्रेटिक होगी, सॉवरेन होगी और इंडिपेंडेंट होगी। सॉवरेन का मैं आपको मीनिंग बता चुका था लास्ट लेक्चर में, अगर फिर भी मैं आपको बता देता हूं कि इसका मतलब क्या होता है। देखिए कोई भी अब दूसरी कंट्री हमारे जो लॉ है उसके अंदर interference बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ये उन्होंने बोला था। क्या क्या बोला था, डेमोक्रेटिक होगी, इंडिपेंडेंट होगी और सॉवरेन होगी कंट्री जो हमारी होगी, जो हमारा संविधान होगा। दूसरा उन्होंने बोला था आज तक जो टेरिटरी ब्रिटिशर्स के नीचे थी उस पर अब वो किसका रूल होगा, इंडियन स्टेट्स का होगा, क्लियर। आप आज से जो भारत के राज्य होंगे वो उसके ऊपर रूल करेंगे, क्लियर। दूसरा जैसे आपका अंडमान निकोबार, पुडुचेरी मैंने अभी बताया था, और जो भी आपकी यूनियन टेरिटरी थी जो अब तक किसके अंदर आते थे? ब्रिटिशर्स के अंदर, क्लियर, चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस के अंदर, वो किसका पार्ट होंगे? यूनियन ऑफ इंडिया। तो यहीं पे नेहरू जी ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में क्लियर कर दिया था कि जो इंडिया का नेचर होगा, क्लियर, वो कैसा होगा? यूनियन होगा, ना कि फेडरेशन होगा। क्लियर, ये क्या होते हैं यूनियन और फेडरेशन, ये भी हम डिस्कस करेंगे, क्लियर, एक रिस्पेक्टिव जो हमारा लेक्चर होगा उसके अंदर। ओके, फिर उसके बाद नेहरू जी ने ये बोला था कि जो हमारे स्टेट्स होंगे वो एक तो यूनियन होगा, क्लियर, फेडरेशन होगा, ये मैं आपको बता चुका हूँ। दूसरा उन्होंने ये बोला था कि जो भी हमारे बैकवर्ड क्लासेस होंगे, जो भी हमारे शेड्यूल कास्ट होंगे, जो भी हमारे ट्राइबल एरियाज होंगे, उसके अंदर जो लोग रह रहे हैं, हम मेक श्योर करेंगे कि उनके पास पर्टिकुलर राइट्स हो जो उनको डेली अपनी लाइफ कैसे स्पेंड करे, ठीक है, मतलब उनको ऐसा ना हो कि जैसे अब तक ब्रिटिशर्स कॉलोनी के अंदर जो उनकी हालत थी ऐसी ना रहे, ठीक है, हम उनको उनका उद्धार करने के लिए constitution के अंदर ही ऐसे प्रोविजंस रखवाएंगे ताकि वो सोसाइटी में बैलेंस आ जाए और सब बराबर हो जाए। क्लियर। दूसरा उन्होंने ये बोला था कि अब से जितने भी हमारे जो लोग होंगे, सिटीजन्स होंगे, हम उनको फंडामेंटल राइट्स देंगे, जैसे कि इक्वालिटी का फंडामेंटल राइट देंगे, रिलीजन से रिलेटेड जो होगा, ठीक है, और कानून के सब सामने सब बराबर हो, ये सब कुछ जो है हम अपने constitution में लेके आएंगे। तो ये थे हमारे क्या ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। अब नेहरू जी लेके तो आए थे थर्टीन दिसंबर 1946 को, ठीक है। अब देखिए ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन लेके आए हैं, अब रेजोल्यूशन का पास होना भी जरूरी है, ठीक है, तभी तो आप संविधान बनाने पे आगे बढ़ोगे। तो हुआ क्या, 22 जनवरी को, क्लियर, असेंबली की सीटिंग होती है और 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या होता है, यूनानिमसली, यानी सारे मेंबर एक मत होकर के वोट करते हैं और इसको पास कर देते हैं, ठीक है, यानी कि सब बोलते हैं, सब इस पे राजी हो जाते हैं कि हाँ जो पंडित नेहरू जी ने कंडीशंस रख दी हैं हम वैसा ही संविधान चाहते हैं अपने देश का और हम इसको आज अपने मत से पास करते हैं। क्लियर, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। उसके बाद आता है चेंजेस जो कि इंडिपेंडेंस एक्ट के द्वारा आए थे। क्लियर, अभी देखिए लास्ट जो मैंने लेक्चर था आपको सारे एक्ट्स मैंने आपके एक एक एक्ट करवाया था, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट थे, उसमें मैंने आपको लास्ट जो एक्ट था वो कौन सा करवाया था, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट। याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? वेरी गुड। देखिए अब जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट था 1947 में जो आया था, इससे क्या हुआ था, सबसे पहले हम आज़ाद हुए थे इसी एक्ट के थ्रू, लेकिन इस एक्ट की वजह से कुछ इंपॉर्टेंट चेंजेस आए थे हमारी Constituent Assembly के काम करने में। देखिए मैंने आपको क्या बताया था, असेंबली बनाई किसने थी, ब्रिटिशर्स ने, क्योंकि नवंबर 1946 में किसका रूल था उस टाइम इंडिया पे, हम तो आज़ाद हुए नहीं थे। आज़ाद कब हुए थे, 15 अगस्त को हुए थे ना 1947 में। लेकिन ब्रिटिशर्स ने क्या बोला था कैबिनेट मिशन के अंदर कि आप अपनी Constituent Assembly बनाइए और अपना काम करना स्टार्ट कीजिए। लेकिन अब उसमें ना कुछ टर्म्स एंड कंडीशन उस टाइम कैबिनेट मिशन प्लान की मैंने आपको बताया था कि ऐसे ऐसे सीट्स होंगे, ऐसे ऐसे, यानी कि कहीं ना कहीं इंस्ट्रक्शन कौन दे रहा था हमें, British गवर्नमेंट ही दे रही थी। क्लियर। लेकिन जब ये एक्ट आया था 1947, तो यहाँ पे क्या हुआ था, अब हम, हम हो गए इंडिपेंडेंट। क्लियर। लेकिन अब इस इंडिपेंडेंस एक्ट में बोला गया था अब से जो Constituent Assembly होगी, ठीक है, वो है आपकी इंडिपेंडेंट सॉवरेन, जैसा मर्जी उसका मन करे वो अपना संविधान बनाए, ये उसमें बोला गया था एक्ट के अंदर। अब से British गवर्नमेंट का कोई भी रोल नहीं है आपके constitution के अंदर। क्लियर। एक चीज और बोली थी इसमें, वो ये कि जो भी आप constitution बनाएंगे ना उसके अंदर आप जब मान लीजिए 1947 में हम आपको इंडिपेंडेंस दे रहे हैं, क्लियर, अभी आप 9 महीने पहले आपने असेंबली बनाई है, Constituent Assembly, क्लियर। अब हमें नहीं पता कि आपका जो constitution है वो कब तक तैयार होगा, ना हमें पता था ना ब्रिटिशर्स को पता था। क्लियर। उन्होंने ये बोला कि अगर मान लीजिए आपके संविधान बनने में 3 साल, 5 साल, 10 साल जितने भी लगे, क्लियर, आप अपना समय लीजिए आराम से, कोई बात नहीं, संविधान बनाइए, लेकिन इन केस जब तक आपका संविधान नहीं बन जाता है तो मान लीजिए आपके कंट्री में कोई कंडीशन ऐसी आती है कि आपको लॉ बनाना पड़े, क्लियर, लॉ बनाने पड़े, तो उस टाइम कौन बनाएगा? अब British गवर्नमेंट तो बना नहीं सकती क्योंकि क्राउन का कोई रूल नहीं है अब इसमें, इसके एक्ट पास होने की वजह से। तो उन्होंने ये बोला कि जो आपकी असेंबली है वो ही आपके जो है ना लॉ पास करेगी, ऑर्डिनरी लॉज। ठीक है, मैंने कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ नहीं बोला है, ऑर्डिनरी लॉज बोला है। अब देखिए, तो अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि क्या सर इंडिपेंडेंट ये जो Constituent Assembly थी क्या दो काम एक साथ कर रही थी? इसका आंसर है बिल्कुल भी नहीं। हाँ, ये काम कर रही थी, दोनों काम कर रही थी, बट सेपरेट डेज पे कर रही थी। क्लियर, आपको समझाने के लिए, जैसे मान लीजिए ये ऑर्डिनरी लॉज है जो कि असेंबली को बनाने हैं, दूसरा है एक काम उसको constitution भी बनाना है। क्लियर। अब वो कैसे करेगी, मान लीजिए ये मंडे है और यहां पे ट्यूसडे। अब देखिए, मान लीजिए मंडे को उन्होंने बोला कि आज हम सिर्फ ऑर्डिनरी लॉज बनाएंगे। क्लियर। तो यहां पे आज वो constitution के लिए काम नहीं करेंगे, ना कि constitution कैसे बनाना है, क्या करना है, ठीक है, उसके ऊपर काम नहीं करेंगे। अब हम सिर्फ ऑर्डिनरी लॉ ही बनाएंगे आज। क्लियर। ये सिर्फ मैं आपको हाइपोथेटिकल एग्जांपल दे रहा हूं समझाने के लिए। अगर ट्यूसडे है, इन्होंने डिसाइड किया कि आज हम क्या करेंगे, संविधान बनाएंगे और कुछ काम नहीं करेंगे, ठीक है, तो आज ट्यूसडे को क्या करेंगे, ऑर्डिनरी लॉज पे काम नहीं करेंगे, ठीक है, यानी कि सेपरेट डेज में काम कर रहे थे। क्लियर। हो सकता है वो पहले 3 दिन ऑर्डिनरी लॉज पे काम कर रहे हो, नेक्स्ट 3 डेज constitution बनाने में कर रहे हो। ये हमें इस पे इतना डीप पे जाने की जरूरत नहीं है कि वो एग्जैक्ट कैसे काम कर रहे थे, ठीक है, सिर्फ आपको समझाने के लिए कि सेपरेट डेज कैसे काम कर रहे थे। ओके, अब यहाँ पे अगर देखिए Constituent Assembly अगर ऑर्डिनरी लॉज भी बना रही है और constitution भी बना रही है, तो मैंने आपको क्या बताया था, जब Constituent Assembly थी उस टाइम प्रेसिडेंट कौन थे हमारे? ऑब्वियस डॉक्टर प्रसाद थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। क्लियर। अब देखिए जब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, लेकिन जब असेंबली ऑर्डिनरी लॉज बना रही थी तो उस टाइम प्रेसिडेंट कौन होते थे असेंबली के? वो होते थे जी वी मावलंकर। क्लियर। और यही जो थे जी वी मावलंकर आगे चल के हमारे क्या बनते हैं इंडिपेंडेंट इंडिया के फर्स्ट स्पीकर। क्लियर। अब देखिए जब वो constitution बनाने का काम करती थी उस टाइम कौन थे हमारे प्रेसिडेंट? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। जब ऑर्डिनरी लॉज बना रही थी तब कौन थे? जी वी मावलंकर। क्लियर। इस तरीके से हम ये कह सकते हैं जो हमारी असेंबली थी वो एक तरीके से प्रोविजनल पार्लियामेंट का काम भी कर रही थी। यस और नो? भाई पार्लियामेंट में ही तो लॉ बनते हैं ना, अभी अंग्रेज तो बना नहीं रहे थे तो कौन बना रही थी? असेंबली। तो एक तरीके से मैं ये कह सकता हूं कि प्रोविजनल पार्लियामेंट का काम भी कौन कर रही थी? असेंबली। क्लियर। और ये फंक्शन कब तक चलता रहा? ऐसा 26 नवंबर 1946। क्लियर, याद है इतना? ओके। ये, ये जो टास्क है ना 26 नवंबर 1946, 49 आएगा यहाँ पे, 49, ठीक है। ऑर्डिनरी लॉज और constitution लॉ यानी एक साथ जो ये सेपरेट डेज पे काम कर रहे थे, ये ऐसा कब तक चलता है? 26 नवंबर 1949 तक। लेकिन जो प्रोविजनल पार्लियामेंट का काम था, ऐसा नहीं है कि ये पार्लियामेंट जो है यहाँ पे डिसॉल्व हो गई थी, यानी कि बंद कर दिया था इसने काम, नहीं, ये चलती रही थी पार्लियामेंट हमारी 1951 से लेके 52 तक, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, हमारे फर्स्ट जनरल इलेक्शन होते हैं और 52 में हमारी फर्स्ट elected Government जो है इंडिया के अंदर बनती है। ओके, तो ये पॉइंट भी अब हमारा हो गया है क्लियर। अब हम डिस्कस करेंगे कुछ छोटे मोटे फंक्शंस जो कि हमारी Constituent Assembly थी उन्होंने किया। क्लियर। सबसे पहले आपको पता है कॉमनवेल्थ गेम्स का नाम सुना है आपने? सुना होगा आराम से, क्योंकि 2010 में हमें पता है हमारी कंट्री में कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे और उसमें कुछ घोटाले भी हुए थे। कोई बात नहीं, हमें उसमें नहीं जाना है। 2010 के अंदर कॉमनवेल्थ गेम्स होते हैं हमारे पास, ठीक है। अब इस क्यों मैं बता रहा हूं ताकि थोड़ा सा रिलेट कर सको आप। कॉमनवेल्थ, कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे, क्लियर। मई 1949 में कॉमनवेल्थ कंट्रीज के अंदर जो मेंबरशिप थी वो किसने दिल, आ, उसको अडॉप्ट किसने किया? हमारी Constituent Assembly ने ही किया था। क्लियर। अब आपको माइंड में आ रहा होगा कि कॉमनवेल्थ कंट्रीज कौन सी होती है। देखिए सिंपल है, वेरी सिंपल।
जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज कौन सी होती है जिस पे ब्रिटिशर्स ने रूल किया है, वो कंट्रीज क्या होंगी हमारी कॉमनवेल्थ कंट्रीज। तो आप ये ध्यान रखना कभी भी जब भी कॉमनवेल्थ गेम्स हो, ठीक है, तो एक चीज देखना कंट्रीज कौन कौन सी पार्टिसिपेट करती है उसमें, क्या ऑल ओवर वर्ल्ड से आते हैं? नहीं, सिर्फ वही कंट्रीज आती हैं जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ब्रिटेन खुद आएगा क्योंकि वो, वो तो है ही जिसने सब पे रूल किया। दूसरा India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Canada, Australia, clear, ऐसी ऐसी कंट्रीज आती हैं। इसलिए यही वजह से, यही रीजन है कि हमारे जो इंडियन प्लेयर्स होते हैं वो कॉमनवेल्थ में तो गोल्ड मेडल अच्छे लेके आते हैं, बट ओलंपिक्स में नहीं। ओलंपिक्स में क्योंकि आपके 196 कंट्रीज जो होती हैं वो सारी पार्टिसिपेट करती हैं, ठीक है, तो उसमें क्या होता है आपको पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड को आपको क्या करना होता है, कंपीट करना होता है, क्लियर। अच्छा, उसके बाद ये तो हो गया फर्स्ट। दूसरा काम किया गया हमारी असेंबली के अंदर, वो ये था कि जो संविधान बनाने के टाइम पे, अब देखिए आज जो हमारा प्यारा तिरंगा हमें देखने को मिलता है वो भी असेंबली ने ही अडॉप्ट किया था। कब किया था? ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई 1947 में, 22 जुलाई 1947 को। अब ये जो इन्फॉर्मेशन ये फैक्चुअल है। क्या होता है कि मैंने आपको क्या बताया था कि कई बार एग्जाम से ना पूछ लिया जाता है फैक्चुअल प्लस कंसेप्ट, तो आपको मैं दोनों चीज़ें करवाऊंगा, क्लियर। और जैसे मैंने आपको क्या बताया था, ये जो मैं आपको करवा रहा हूँ ये आपको हर एग्जाम में कहीं ना कहीं आपको मिलेगी ये इन्फॉर्मेशन, ठीक है। आपका जो एग्जाम क्लर्क का हो चाहे वो ग्रुप एक लेवल का हो, क्लियर, ये इन्फॉर्मेशन आपको कहीं ना कहीं देखना हर एग्जाम में कभी ना कभी पूछी जाती हैं। आप चाहे किसी भी एग्जाम का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा के देख सकते हैं। उसके बाद असेंबली ने एक काम और भी किया था, वो क्या कि जो आज हमें नेशनल एंथम और जो नेशनल सॉन्ग हम देखते हैं हमना हमारा, clear, national song and anthem, ये भी किसने अडॉप्ट किया था? ये भी हमारी जो Constituent Assembly थी उसी ने ही किया था। ये कब किया था? 24 जैन को, यानी 24 जनवरी 1950 में। जो हमारी कंट्री के फर्स्ट प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, इनका भी इलेक्शन कौन करते हैं? हमारे जो Constituent Assembly थी, कब? 24 जनवरी 1950। क्योंकि देखिए फर्स्ट टाइम तो इलेक्शन हुए नहीं प्रेसिडेंट के, उसको डायरेक्टली इनडायरेक्टली इलेक्ट ही करते हैं हमारे constitution के अकॉर्डिंग। तो इनडायरेक्टली उस टाइम जो Constituent Assembly के मेंबर थे वो एज ए प्रोविजनल पार्लियामेंट का काम कर रही थी, तो उन्होंने क्या किया, प्रेसिडेंट को भी इलेक्ट किया। क्लियर है इतना? तो ये एक तो हमारा क्या था, कुछ फंक्शंस थे कमिटीज ने जो परफॉर्म किए थे। क्लियर? तो अभी तक हमने सिक्स पॉइंट्स को डिस्कस कर लिया है, वेरी गुड। अब हम बात करते हैं कुछ कमिटीज की जो कि Constituent Assembly ने बनाई थी। अब आपके माइंड में आता है कि कमिटीज क्यों बनाते हैं हम? आज भी जैसे पार्लियामेंट में हम सुनते हैं कि वो कमेटी बना दी, वो कमेटी बना दी, है ना, फलानी कमेटी, ये कमेटी, ये कमेटियां करती क्या हैं? देखिए डिटेल में तो मैं करवाऊंगा जब हम पार्लियामेंट को अच्छे से पढ़ेंगे, लेकिन अभी आपको मैं थोड़ा सा मोटा मोटा बता देता हूं कि कमिटीज क्यों बनाते हैं। कमिटीज हम इसलिए बनाते हैं क्योंकि देखिए, मान लीजिए जो पार्लियामेंटेरियंस, आज के एग्जांपल बताता हूँ, मान लीजिए आज जैसे मानसून सेशन चल रहा है, मानसून सेशन हमारा 35 डेज 40 डेज इतने दिन चलता है, बट लॉज भी बनाने होते हैं, क्लियर, लॉज को पास भी करना होता है। लेकिन आपको पता है हमारे constitution मेकर्स ने एक प्रोसीजर बना रखा है कैसे एक बिल जो है एक्ट में बनता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि फर्स्ट आपका बिल ना इंट्रोड्यूस होता है, जिसको हम बोलते हैं first reading, clear, first reading होती है। उसके बाद सेकंड रीडिंग होती है, ओके, उसके बाद थर्ड रीडिंग भी होती है, फिर उसके बाद ऊपर वोटिंग होती है, ठीक है। उसके बाद वोटिंग होने के बाद अगर पास हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं होता है तो वो वहीं पे खत्म हो जाता है वो बिल। अगर पास हो गया देन वो जाएगा किसमें, सेकंड हाउस में। मान लीजिए ये आपका जो बिल था, ये मैं आज के एग्जांपल के अकॉर्डिंग समझा रहा हूँ आपको। मान लीजिए ये जो बिल आया है, ठीक है, ये मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि बिल जो है जब एक्ट में कन्वर्ट होता है, क्लियर, उसके क्या प्रोसीजर है आज के अकॉर्डिंग हमारे constitution में। ये मान लीजिए लोकसभा के अंदर आया आपका बिल, फर्स्ट रीडिंग हुई, यानी कि आपको इंट्रोडक्शन करवाया गया कि बिल की किसके बारे में। सेकंड रीडिंग थोड़ी सी लंबी थोड़ी प्रोसीजर होती है, यानी इसमें क्या होता है आपका मान लीजिए एक एक उसका जो क्लॉज है उस पर डिस्कस किया जाता है और यहीं पे जो है ना कमेटी को भी रेफर किया जाता है। अब वो क्यों करते हैं वो भी मैं बताता हूँ। फिर थर्ड रीडिंग होती है, इसमें क्या होता है जो कमेटीज की रिकमेंडेशन होती है उसके ऊपर विचार किया जाता है, फिर वोटिंग होती है, पास हो गया सेकंड हाउस में, फिर यही सारे प्रोसीजर सेकंड हाउस में फॉलो होते हैं। उसके बाद मान लीजिए सेकंड हाउस ने भी पास कर दिया, देन ये जाता है प्रेसिडेंट के पास, क्लियर, प्रेसिडेंट ने साइन किया और ये बन गया हमारा पास होकर के एक्ट, ठीक है। ये देखिए ये क्या है हमारा प्रोसीजर है एक बिल को एक्ट में बनाने का। इतना लंबा चौड़ा प्रोसीजर constitution मेकर्स ने क्यों बनाया? वो इसलिए बनाया, नंबर वन, इंडिया मैंने आपको कैसे बताया कैसी कंट्री है, पहली बात तो मल्टी लिंग्विस्टिक है, डाइवर्स कंट्री है, एक रिलीजन नहीं है यहाँ पे, एक लैंग्वेज नहीं है, क्लियर, एक पहनावा नहीं है, कल्चर बहुत ही डिफरेंट है हर जगह पे, ठीक है। अब मान लीजिए मैंने, मेरा मन किया कि यार मैं चाहता हूँ कि पूरी इंडिया के अंदर एक जैसा सब कुछ लागू कर दूं, क्या पॉसिबल है? नहीं है। यही हमारे constitution मेकर ने ध्यान रखते हुए इतना लंबा चौड़ा प्रोसीजर बनाया कि कहीं कोई कल को मान लो पार्लियामेंट में एब्सोल्यूट पावर के साथ आ जाता है तो वो इसका मिसयूज ना कर सके, क्लियर, ओके। अब देखिए जो हमारा constitution बना था, ठीक है, उसके अंदर क्या हुआ था, जब वो आया था उसकी फर्स्ट रीडिंग कब हुई थी, फोर्थ ऑफ नवंबर 1948 में, क्लियर। और ये कब तक चली, फाइव डेज तक चली थी।
फाइव डेज यानी कि नाइन्थ ऑफ नवंबर 1948 में। ये तो थी हमारी constitution जब बना था उसकी फर्स्ट रीडिंग, यानी इंट्रोडक्शन कैसे हुआ था, ये वो प्रोसीजर बता रहा हूँ मैं आपको। फिर सेकंड रीडिंग में क्या हुआ था, हमारा संविधान मान लीजिए अगेन फिफ्टींथ ऑफ नवंबर 1949 को अगेन असेंबली मीट करती है और सेकंड रीडिंग करती है। यानी कि अब इसमें क्या करते हैं, वो एक एक आर्टिकल को, एक एक क्लोज को उठाते हैं उसके और डिस्कस करते हैं। तो ये मैंने क्या बताया, सबसे लंबा प्रोसीजर ये होता है सेकंड रीडिंग का। तो ये चलता है आपका कब तक, अक्टूबर 19, यहाँ पे 48 आएगा, 49 लिख दिया मैंने, 49 तक। क्लियर। थर्ड रीडिंग जो होती है वो स्टार्ट होती है आपकी फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर 1949 और ये फिनिश हो जाती है थर्ड रीडिंग जो है हमारी, यानी कि constitution बन के तैयार हो जाता है वो कब, twenty six of November 1949। Clear. तो ये तो, तो हाँ हमारे संविधान की टाइमलाइन कि कैसे कैसे उसमें फर्स्ट रीडिंग हुई, सेकंड रीडिंग हुई, थर्ड रीडिंग हुई, फाइनली वोटिंग होके पास हुआ और हमारा constitution बन के तैयार। क्लियर। अब जब हमारा संविधान बना था उस टाइम 284 मेंबर्स जो थे वो थे क्या थे, प्रेजेंट थे। कितने मेंबर्स प्रेजेंट थे, 284। और उन सबके जो थे सिग्नेचर आज जो ओरिजिनल constitution है उन पे आपको मिलेंगे। आप गूगल पे भी देख सकते हैं उन सबके सिग्नेचर, ओरिजिनल constitution डालना गूगल पे और आप उसको सर्च करना, आपको मिल जाएंगे। क्लियर। तो ये भी कई बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं इंटरव्यूज के अंदर, जैसे छोटे एग्जाम्स होते हैं उसमें पूछ लिया जाता है। अब देखिए यहाँ तक हो गया हमारा क्लियर। अब बात करते हैं कमेटीज। मैं आपको कमेटीज बता रहा था कि कमेटीज का काम क्या होता है। देखिए कमेटी क्या करती है, जैसे मान लीजिए कोई एक्ट बना दिया हमने जल्दबाजी में, हम ये मेक श्योर करें कि जो हमने एक्ट बनाया ये जल्दबाजी में नहीं बनाया। क्लियर। तो हम क्या करते हैं, हाउस जो ना, जो स्पीकर होता है या जैसे राज्यसभा का चेयरमैन होता है, वो ये डिसाइड करता है कि क्या हमें इसको आ, कमेटी को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, वो स्पीकर के ऊपर या चेयरमैन पर डिपेंड करता है। मान लीजिए हाउस में वोटिंग हुई और सबने बोला कि हमें कमेटी को देना चाहिए, तो कमेटी क्या करेगी, एक स्पेशल टास्क करेगी। अब देखिए मान लीजिए पार्लियामेंट जो है आपकी सेशन में, एक जो पार्लियामेंट का सेशन है वो आपका चलता है कितना, हार्डली 35 टू 40 डेज। अब 35 से 40 दिन में आप क्या उसकी स्क्रूटनी करोगे बिल की। क्लियर। तो उसके लिए क्या बनाते हैं हम, कमेटी बनाते हैं। अब वो कमेटी क्या करेगी, फॉर एग्जाम्पल जैसे बिल आया है शराबबंदी को लेके, मैं जस्ट एक हाइपोथेटिकल समझाने के लिए सिंपल बता रहा हूँ, शराबबंदी के लेके हम एक्ट बनाना चाहते हैं, ठीक है। अब स्पीकर ने कहा कि भाई इससे ना सोसाइटी पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, चलो हम कमेटी बनाते हैं और वो डिस्कस, वो ना निष्कर्ष निकाल के दें हमें। अभी कमेटी के मेंबर क्या करेंगे, ऑल ओवर India में, ठीक है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा लीकर का कंजप्शन किया जाता है वहाँ पे सर्वे करेगी, लोगों के फीडबैक लिए जाएंगे, ठीक है, गाँवों गाँवों में घूमेंगे, ठीक है, सरपंच से बातचीत होगी, वहाँ के लोकल लोगों से बात होगी, महिलाओं से बात की जाएगी, उनकी फीडबैक लिए जाएंगे। उसके बाद में उनसे पूछा जाएगा अगर ऐसा कोई कानून आए तो आपके क्या राय है, उन सबके सबसे मतलब सलाह मशवरा करके फिर उसके बाद में पार्लियामेंट में दोबारा से वो रिपोर्ट कमेटी रखेगी। क्लियर। अब अगेन उसके ऊपर डिस्कशन होगा, फिर वोटिंग होगी। क्लियर। अगर पार्लियामेंट चाहती है कि हाँ कमेटी के ये चीज़ें हैं, इस एक्ट के अंदर ये अमेंडमेंट होना चाहिए, तो वो अमेंडमेंट भी किया जाता है और फाइनली जो है वो आपका बिल पास किया जाता है और फिर बनता है एक्ट। क्लियर। तो ये है हमारे कमेटीज के मेन टास्क। अब यहाँ पे ना आपकी जो कमेटीज थी Constituent Assembly की, इसमें ना कुछ तो मेजर कमेटीज थी, ठीक है, कुछ तो मेजर थी और कुछ आपकी माइनर कमेटीज थी। अब आपको ना इनको थोड़ा सा रटने की जरूरत नहीं है कि भाई कई बार ना मैंने कुछ बच्चों को देखा है वो ना रटते हैं चीज़ों को, आपको कमेटीज रटने की जरूरत नहीं है, कुछ जो मेन है वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले जो मेजर कमेटी थी यही हमें थोड़ा सा याद रखना है, माइनर कमेटीज आपको याद करने की इतना जरूरत नहीं है, अगर करना चाहें तो बुक में सब दे रखा है, आप देख सकते हैं वहाँ पे। देखिए मेजर कमेटीज कौन कौन सी थी, सबसे पहले जैसे यूनियन पावर कमेटीज, इनके चेयरमैन कौन थे? डॉक्टर ये Jawaharlal Nehru. उसके बाद फिर आपका आता है यूनियन constitution कमेटी, इसके भी चेयरमैन कौन थे? Jawaharlal Nehru. फिर आपका आता है पार्लियामेंट प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशनल कमेटी, इसके कौन थे? आपके प्रोविंशियल्स की बात आती है तो सरदार पटेल। क्लियर, सरदार पटेल इनके चेयरमैन थे। उसके बाद एक आता है states committee, again Jawaharlal Nehru इनके चेयरमैन थे। फिर एक आपकी इंपॉर्टेंट कमेटी जो आती है इसके अंदर वो है drafting committee. Clear, drafting committee. I think marker भी जो है ना इसकी इंक खत्म हो गई, कोई बात नहीं, मार्कर दूसरा ले लेता हूं मैं। क्या आपको विजिबल हो रहा है ये? मुझे तो विजिबल हो रहा है, लेकिन चलो देखते हैं। ठीक है, ये मैंने ड्राफ्टिंग कमेटी लिखा है, अगर आपको थोड़ा कम दिख रहा होगा तो मैं बता देता हूँ, ये ड्राफ्टिंग कमेटी लिखा मैंने। ठीक है, तो जो ड्राफ्टिंग कमेटी है इसके जो चेयरमैन थे वो कौन थे? Doctor Bhimrao Ambedkar, B R Ambedkar. Clear, हम इनको शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं बी आर अंबेडकर, और इनका पूरा नाम है भीमराव अंबेडकर। देखिए जो ये कमेटी क्यों इंपॉर्टेंट थी, देखिए नाम में ही पता चल जाता है हमें, ड्राफ्टिंग कमेटी यानी कि खाका तैयार करना, ड्राफ्ट बनाना। जो हमारी मेजर कमेटीज थी, ये तीन चार कमेटीज के जो मेंबर थे ये मीटिंग करते हैं। देखिए constitution तो बनेगा, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन एक खाका तो तैयार कर ले हम कि उसमें क्या क्या डाला जाए। क्लियर, भाई आप भी तो क्या करते हैं, ब्रॉड प्लान तो बनाते हैं ना कि मैं ऐसे ऐसे इतने बजे उठूंगा, इतने बजे तक मैं ये काम कर लूंगा, फिर इतने बजे फिर पढ़ूंगा, फिर सोऊंगा, एक खाका तैयार करते हैं ना। वो बात अलग है हम उसको फॉलो कितना कर पाते हैं। क्लियर, यही ड्राफ्टिंग कमेटी का भी काम यह था, उनको ये टास्क दिया गया था डॉक्टर अंबेडकर की चेयरमैन में, चेयरमैनशिप में, कि आपको ना ये बताना है कि जो ड्राफ्ट बनाना है, ठीक है, उसमें क्या-क्या इंक्लूड किया जाए, सबसे पहली बात तो ओके। अब ये जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी बनी कब थी? ये बनी थी twenty ninth, twenty ninth of July, उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, nineteen forty seven. Clear? Twenty ninth of July nineteen forty seven में। अब देखिए यहाँ पे ये कमेटी बनी, क्लियर। इनको टास्क क्या दिया गया था? आपको खाका तैयार करना है, ड्राफ्ट तैयार करना है। ओके, कर देते हैं, कोई बात नहीं है। इन्होंने जो ड्राफ्ट तैयार किया वो तैयार कर दिया था, थोड़ा बड़ा लिख देता हूँ नहीं तो दिखेगा नहीं, फरवरी 1948 में, यानी 1948 में तैयार भी कर दिया। कितने महीने लगे? हार्डली 6 मंथ्स। अब देखिए ये जो इन्होंने खाका तैयार किया था, ऐसा नहीं कि भाई एकदम से उठाया और कर दिया, नहीं। सबसे पहले सोसाइटी को नज़र रखना है कि कैसे किस किस को क्या इंपैक्ट होगा, वो सब कुछ ध्यान में रखना। दूसरा, हमने 60 देशों के क्या उठाया, संविधान को उठाया, उनके जो इंपॉर्टेंट प्रोविजंस है जो हमें लगता है कि हमारी सोसाइटी को सही है उनके लिए, वो भी हमने रीड आउट करना है। तो ये 6 महीने में देखिए काम जो किया था काफ़ी क्रेडिबल था, यानी कि ऐसा नहीं है कि भाई बस हल्का काम था ये। 6 महीने ना खून पसीना एक करके जो है ना वो अंबेडकर जी और उनके जो 6 मेंबर थे इस कमेटी में, टोटल 7 मेंबर थे इंक्लूडिंग जो आपके डॉक्टर अंबेडकर है, ठीक है, 7 मेंबर की कमेटी थी। अब देखिए 6 मंथ्स में उन्होंने ना तैयार भी कर दिया। अब उसमें ना इन्होंने ये बोला तैयार करने के बाद फरवरी 1948 में डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कि जितने भी Constituent Assembly के मेंबर्स हैं और जो हमारे देश के नागरिक हैं, हम आपको 8 महीने का समय देते हैं। कितने? 8 महीने का। इन 8 महीने में आपको क्या करना है, जो भी आपको लगता है कि ये इसके अंदर कमी है, हम चाहते हैं ये इंप्रूवमेंट हो, आप हमें सजेशन दीजिए, फीडबैक दीजिए, जो वैलिड होगा हम उसको इंक्लूड करेंगे। क्लियर? अब देखिए 8 मंथ्स का हमें मिलता है टाइम। अब 8 महीने के टाइम जब मिल जाता है और जो रिकमेंडेशन इनको मिलती है वो सब इंक्लूड करने के बाद अगेन ये सेकंड ड्राफ्ट तैयार करते हैं। क्लियर? और ये तैयार हो जाता है आपका अक्टूबर 1947 के अंदर, सेकंड ड्राफ्ट, नॉट 47, 48, अक्टूबर 1948। क्लियर? अब देखिए सेकंड ड्राफ्ट तैयार हो गया, ओके। उसके बाद में लास्ट में फाइनली जब सब कुछ हो जाता है तो जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे वो रेजोल्यूशन लेके आते हैं असेंबली के अंदर, क्योंकि देखो कोई भी आप बिल लाके आते हैं तो उसको पास करवाना जरूरी है। तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने अगर ड्राफ्ट बनाया है तो उसको पास भी करवाएंगे तभी तो constitution का फाइनल होगा। तो ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर जो मैंने आपको कई बार बताया है, ये कौन सी डेट है हमारी जिस दिन हमारा संविधान बनकर तैयार हो जाता है, ठीक है। इस पे ना क्वेश्चन बहुत अच्छे आए थे एक बार सिविल सर्विसेज में कि इसमें ना बच्चों का काफ़ी गलत भी हुआ था, क्योंकि हम क्या करते हैं, हम याद रखते हैं कि 26 जनवरी 1950 को, कि इस डेट को ना लागू हुआ था, लेकिन उसमें पूछा था अडॉप्टेड डेट थी ये, बच्चों ने कर दिया था ये वाला, क्लियर। और ये जब उनको पता चला तो क्या ना काफ़ी अफसोस होता है जब हम छोटी छोटी गलतियां कर जाते हैं। कोई बात नहीं, चलो ओके। तो देखिए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को रेजोल्यूशन लेके आए, पास हुआ, संविधान बना। जब संविधान हमारा बना था उस टाइम टोटल कितने आर्टिकल्स थे? 395, और शेड्यूल्स कितने थे? आठ, आठ शेड्यूल्स थे उस टाइम, क्लियर। ये मैं कर रहा हूं बात जब हमारा constitution बना ही बना था, ठीक है, आज की बात नहीं कर रहा हूं, ये ओरिजिनल constitution की बात कर रहा हूं। चलिए यहां तक अब हमारा ये पॉइंट भी क्लियर हो गया है जिसमें हमने ड्राफ्टिंग कमेटी को डिस्कस कर लिया है। अब बात आती है एनेक्टमेंट एंड एनफोर्समेंट की बात, कि जो हमारा संविधान है लागू क्या सारा एक साथ हुआ था, बताइए। अभी मैंने आपको बता भी दिया था, हिंट दिया है। देखते हैं कितने बच्चे इस लेक्चर को अच्छे से ध्यान से सुन रहे हैं। इतने मैं इस बोर्ड को क्लियर कर लेता हूं। चलिए हो गया है बोर्ड भी साफ, वेरी गुड। देखिए इनैक्टमेंट एंड एनफोर्समेंट, इसमें मैंने आपको टाइमलाइन डिस्कस किया था कि first reading, second reading, third reading, ठीक है। तो इनैक्टमेंट तो मैंने आपको बता दिया था। अब बात करते हैं एनफोर्समेंट की, कि इन्फोर्समेंट जो है क्या वो constitution हमारा एक साथ लागू हुआ था? नहीं। मैंने अभी आपको बताया 26 नवंबर को हमारा संविधान बनकर तैयार था, ठीक है। कुछ प्रोविजंस ऐसे थे संविधान के जो इसी दिन लागू हो गए थे, कुछ प्रोविजंस ऐसे थे जो कि 26 जनवरी से लगे थे, यानी कि जो बाकी बचे थे 26 जैन को कंप्लीटली स्टार्ट हो गए थे। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से कौन-कौन से संविधान के प्रोविजंस थे जो हमारे लागू हुए थे। नंबर वन, जैसे आपका सिटीजनशिप है, नागरिकता का कानून, सिटीजनशिप, ओके, इलेक्शन से रिलेटेड जो भी प्रोविजंस हैं, ठीक है, ठीक है ना, सिटीजनशिप हो गया, इलेक्शंस हो गया। और एक मैंने आपको क्या बताया था कि जो प्रोविजन पार्लियामेंट थी वो तो काम कर रही थी ना, तो उसके रिलेटेड भी कुछ प्रोविजंस होंगे, ठीक है। तो प्रोविजनल, प्रोविजनल पार्लियामेंट, ठीक है, ये भी आपका जो इससे रिलेटेड प्रोविजंस थे वो भी इसी दिन लागू हो गए थे। दूसरा शॉर्ट टाइटल्स, ठीक है, ये भी आपका जो है इस दिन को लागू हो गया था। अब मैं अगर मैं बात करूं इन आर्टिकल्स, देखिए अब आपको क्या करना है, ये ना चीजें रटनी नहीं है आर्टिकल्स को, आप सिर्फ अभी समझ लो, सुन लो, ताकि जब मैं आपको बताऊं आगे चल के तब आपको क्या है, आपके माइंड में एकदम नया ना हो। देखिए ये तो मैंने आपको बता दिया कि देखो सिटीजनशिप, इलेक्शन, प्रोविजनल पार्लियामेंट और शॉर्ट टाइटल्स, ये जो थे हमारे इस डेट को लागू हुए थे। बाकी जो बचे वो 26 जनवरी 1950 को स्टार्ट हो गए थे। देखिए अगर मैं अकॉर्डिंग टू आर्टिकल्स बात करूं तो देखिए आर्टिकल नंबर 5, 6, 7, 8, 9, ये किससे डील करते हैं? सिटीजनशिप। ये आपके 5 6 8 9 ये आपके लागू हो गए थे कब? जब हमारा संविधान बनकर तैयार हो गया था। फिर इसके बाद आता है 60 प्रोविजनल पार्लियामेंट से रिलेटेड, 324 इलेक्शन से रिलेटेड, उसके बाद 360, 366 आएगा, नॉट 60, 66, 367, उसके बाद 379, 380, 388, 391, 92, 93। ये कुछ प्रोविजंस आर्टिकल्स थे जो हमारे इस डेट को लागू हो गए थे। क्लियर? आपको ये आर्टिकल्स रटने की जरूरत नहीं है, मैंने जस्ट आपको जस्ट थोड़ा सा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देने के लिए बताया कि भाई आपको जैसे मान लो कई बार क्या होता है ना, पूछ लिया जाता है कि देखो आजकल का जो नेचर एग्जाम का हमें नहीं पता, कैसे भी एग्जामिनर ना घुमा के घूम सक, पूछ सकता है, बट हमें क्या है तैयार रहना चाहिए। क्लियर? देखिए जब हम मेहनत करते हैं तो पूरी मेहनत करें ना, आधी अधूरी मेहनत करने से फायदा क्या है? उसमें क्या होता है कि फिर आधा तो हमें पता होता है, आधा नहीं पता होता है। ठीक है, अगर लक हुआ, गैस मारा और सही हुआ तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर क्या हुआ, हम फिर उस घर पे आकर के काफ़ी टेंशन में रहते हैं, फिर होता क्या है, गोलियां खाते हैं, बीपी बढ़ जाता है हमारा, तो वो चीज़ें क्या है हमारे लिए बेनिफिट नहीं है, बेनिफिशियल नहीं है। अब लास्ट पॉइंट जो है हम डिस्कस करेंगे क्या, क्रिटिसिज्म। अब देखिए क्रिटिसिज्म, इंडिया जैसा कंट्री जिसमें डेमोक्रेसी है और क्रिटिसिज्म ना हो, हो सकता है क्या? हम्म, ज़्यादा दूर कहाँ जा रहे हैं, आप अपने घर से ही देख लीजिए। क्लियर? आप कोई काम करते हैं तो आपके फ्रेंड्स कुछ क्रिटिसाइज करते हैं, क्लियर? कुछ आपके घर के पेरेंट्स, जैसे आपको खास कर पेरेंट्स ही लगा लो, आप कुछ अच्छा काम करने दे, आपके पेरेंट्स बस बस रहने दे, ठीक है ना, पता है हमें तो कितना का वो कहे। तो यही यहाँ पे भी ये थोड़ा सा ना बीच में लाइट हार्टेड जोक में कर लेता हूँ कई बार। देखिए क्रिटिसिज्म क्या था ना यहाँ पे ना, देखिए अभी मैं एक चीज़ देखिए, मजाक अपनी जगह है लेकिन थोड़ा सा सीरियस बात कर लेते हैं। देखिए क्रिटिसिज्म क्यों था, देखिए जो लोकतंत्र है, डेमोक्रेसी है, इसके अंदर ना क्रिटिसिज्म अगर नहीं हो रहा है तो मान लीजिए डेमोक्रेसी को खतरा है। क्यों? अगर देखिए क्रिटिसिज्म नहीं होगा, आज मान लो पावर में जो गवर्नमेंट है, क्लियर, अगर ऑपोजिशन जो पार्टी है अगर क्रिटिसिज्म नहीं करेगी, अगर उसके मतलब जो एक्ट है उसकी कमियां नहीं बताएगी, तो उससे होगा क्या, जो पावर में होगा वो मन मर्जी से कोई भी लॉ पास करवा सकता है फिर तो, क्लियर। तो उससे होगा क्या भाई, इंपैक्ट तो हमारी जो सोसाइटी है, हम इंडिविजुअल है, हम पे भी आएगा ना। ऐसा तो है नहीं वो पार्लियामेंट जो बैठे हैं वो किसी और के लिए लॉ बना रहे हैं, थर्ड कंट्री के लिए, ऐसा तो नहीं है ना। तो कहीं ना कहीं हमारे ऊपर आएगा। तो क्रिटिसिज्म जो है एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको जो बता रहा हूँ ये Constituent Assembly की क्रिटिसिज्म बता रहा हूँ, क्लियर। आज की जो पार्लियामेंट उसके लिए नहीं बता रहा हूँ, कभी आप आज की पार्लियामेंट को सोचो। देखिए सबसे पहले जो इन्होंने क्रिटिसिज्म, जो क्रिटिक्स थे असेंबली के, उन्होंने क्या बोला था, उन्होंने बोला था कि देखिए सबसे पहली बात तो ये नॉट अ रिप्रेजेंटेटिव बॉडी, जो ये एक असेंबली थी ये रिप्रेजेंटेटिव बॉडी नहीं थी। अब रिप्रेजेंटेटिव बॉडी क्यों नहीं थी, इनका क्या कहना था क्रिटिक्स का, क्रिटिक्स का ये कहना था देखिए असेंबली बनी थी नवंबर 1946 में, ठीक है। उस टाइम रूल कौन कर रहा था इंडिया को? ब्रिटिशर्स, यानी कि ब्रिटिशर्स के इंस्ट्रक्शन पे ये असेंबली बनी है। तो यहाँ पे तो इंडियंस का कोई पार्टिसिपेशन ही नहीं था ना, तो जो मेंबर सिलेक्ट हुए वो डायरेक्टली इलेक्ट नहीं हुए, इनडायरेक्टली इलेक्ट हुए, क्लियर। तो ये रिप्रेजेंटेटिव बॉडी नहीं थी। ओके, अब इसका काउंटर आर्गुमेंट क्या है? काउंटर आर्गुमेंट ये है, देखिए उस टाइम अंग्रेज थे, एक्चुअली उन्होंने इतना तो बोला कि चलो आप अपना Constituent Assembly बना के संविधान बनाने की प्रक्रिया स्टार्ट करें, क्लियर। तो लेकिन बाद में देखिए मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, बेशक से इलेक्शन इनडायरेक्ट हुए थे, लेकिन रिप्रेजेंटेटिव सोसाइटी के हर एक मेंबर यहाँ पे आए थे, चाहे वो मुस्लिम धर्म से हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि पाकिस्तान अलग हो गया यानी मुस्लिम हमारे मेजोरिटी वहाँ चले गए, ठीक है, तो ऐसा नहीं यहाँ पे हमारे हमने असेंबली में मुस्लिम्स को रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया, यहाँ पे आपके हर कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेशन दिया गया था, क्लियर। तो ये आपका काउंटर पॉइंट है कि ये जो इन्होंने बोला था रिप्रेजेंटेटिव बॉडी नहीं है। उसके बाद इन्होंने क्या बोला था कि ये जो है ना नॉट अ सॉवरेन बॉडी, कि ये सॉवरेन बॉडी नहीं थी, क्योंकि स्टार्टिंग में देखो मैंने आपको, आपको क्या बोला है, ब्रिटिशर्स ने बनाया था, तो ये सॉवरेन कैसे हो सकती है। लेकिन मैंने आपको क्या बताया, इंडिपेंडेंट एक्ट आने के बाद इसको पावर मिल गई थी सॉवरेनिटी की, ठीक है। तो ये भी काउंटर आर्गुमेंट है हमारे पास कि जो वैलिड नहीं है अभी। उसके बाद इन्होंने बोला था कि जो असेंबली थी वो टाइम कंज्यूमिंग थी, काफ़ी ज़्यादा समय ले लिया था इन्होंने संविधान को बनाने में। देखिए हमारे संविधान को बनने में एक्चुअल जो टाइम लगा था वो कितना था, टू, देखिए कुछ ज़्यादा ही फॉर्म <laughs> इटैलिक फॉर्मेट में लिख गया मैं। देखिए two years eleven months and eighteen days, clear. अगर बारह दिन और ले लेते तो इतना याद नहीं करना पड़ता ना, तीन साल बोल देते डायरेक्ट <laughs> है कि नहीं, थ्री इयर्स बोल देते ना, चले कोई बात नहीं। दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन। अब देखिए इनडायरेक्टली मैं कह सकता हूं, जो क्रिटिक्स ने क्या कहा कि तुमने तीन साल लगा दिए संविधान को बनाने में। एक तरफ यूएसए को देखो, सबसे पुरानी डेमोक्रेसी है वर्ल्ड की, क्लियर। कितने महीने लगाए? सिर्फ चार महीने, फोर मंथ्स में संविधान बना के तैयार, ठीक है। काउंटर आर्गुमेंट क्या है इसका? देखिए यूएसए कैसी कंट्री है, homogeneous, homo means single, genus यानी कि जो वहां पे वैरायटी कैसी है, सिंगल है। अरे एक ही तो धर्म के लोग हैं, कौन से? क्रिश्चियनिटी है कि नहीं, ईसाई धर्म। अब देखिए हमारे देश में क्या एक रिलीजन है? नंबर वन नहीं। सेकंड एक भाषा है? नहीं। एक कल्चर है? नो। पहनावा एक है? नो। अब हर बीस किलोमीटर में तो इंडिया में अगर आप देखोगे तो लैंग्वेज ही चेंज हो जाती है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें तो अब जो क्रिटिक्स थे उन्होंने एग्जाम्पल भी किसका लिया, यूएसए का, ठीक है।
बोला क्या यूएसए का आप एरिया तो देखो, चलो हम बोलते कि आप डाइवर्स कंट्री है, ठीक है, उनका एरिया तो देखो कितना बड़ा एरिया है। अब मैं इसका काउंटर आर्गुमेंट दूं आपको, यूएसए की पॉपुलेशन आज के टाइम में कितनी है, बत्तीस से तैंतीस करोड़। हमारी कितनी है इंडिया की, लगभग लगभग 140 करोड़ को टच करने वाले हैं, मान लो 136, 138 करोड़ इतने तो होंगे, इनसे अराउंड अराउंड 100 करोड़ से ज़्यादा आज हमारी पॉपुलेशन है। तो उस टाइम भी इतनी ही कुछ रही होगी, उस टाइम में कुछ एक दो करोड़ रहे होंगे, हम उस टाइम पच्चीस तीस करोड़ थे। क्लियर। तो पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग हम देखते हैं तो तब भी जो है ना हम उनसे बड़े थे। क्लियर। तो ये जो इन्होंने एग्जाम्पल दिया था यूएसए का, एक तो ये फिट नहीं बैठता क्योंकि वहाँ की सोसाइटी कैसी है, होमोजेनियस है, यानी कि एक ही तो रूल, एक ही तो रिलीजन के लोग हैं, तो एक ही रिलीजन के लोगों के लिए कानून बनाना आसान है। ठीक है, वहाँ पे आर्टिकल भी कितने हैं, हार्डली दस या ग्यारह आर्टिकल है उनके constitution के अंदर, ज़्यादा भी नहीं है। क्लियर। अब ये जो था इंडिया के अंदर, ये ये इसका काउंटर आर्गुमेंट मिल गया हमें कि टाइम कंज्यूमिंग थी। क्लियर। अब उसके बाद आती है बात, इन्होंने जो एक चीज़ और बता बोला था कि ये जो है ना, हाँ यहाँ पे एक और आपको मैं काउंटर आर्गुमेंट देता हूँ कि चलिए आपने यूएसए का एग्जांपल दिया है, ठीक है ना। अब हम अपने नेबरिंग कंट्री जो हमारी फेवरेट कंट्री है पाकिस्तान, ठीक है, हमारे साथ आज़ाद हुए थे, होमोजेनियस इनके अंदर भी कल्चर था, यानी कि मेजोरिटी मुस्लिम ही थे तो, ठीक है ना, उसमें हो सकता है जैसे हिंदू पारसी ये कुछ होंगे, बट बहुत ही कम थे सन, क्लियर, एज कंपेयर टू हमारे पास। इनके जो संविधान बनने के एक पीछे ना काफ़ी मेरे को हंसी सी आती है इनके जब मैं संविधान के बारे में सुनता हूँ। इन्होंने 1956 के अंदर, देखिए आज़ाद कब हुआ ये, 1947 में, कितना टाइम लिया, नाइन इयर्स, नौ साल में तो इन्होंने अपना संविधान बनाया, ठीक है, महान संविधान बनाया, ठीक है। उसके बाद 1958 के अंदर वहाँ की जो मिलिट्री थी, उनके जो जनरल थे, तख्ता पलट किया, बोला क्या संविधान, हटाओ इसको, खत्म। बेचारों ने नौ महीने नौ साल मेहनत करी, संविधान बनाया, दो साल में पानी फेर दिया उस पर, ठीक है। तो मेरे को जब भी मैंने पढ़ा ना, काफ़ी मतलब हंसी सी आई थी मुझे कि मतलब नौ साल लगाया और यहाँ पे हमारे क्रिटिक्स क्या कह रहे हैं, तुमने तीन साल लगाया, लेकिन आज तक है ना हमारा constitution रनिंग में है 1950 से लेकर और टिल डेट तक। ऐसा नहीं है कि हमारी जो मिलिट्री है उसने कुछ ऐसा किया हो, ठीक है। ये भी देखिए हमारी मिलिट्री की शान है कि आज तक उन्होंने डेमोक्रेसी को मेंटेन रखा है। क्लियर। आप म्यांमार को देख सकते हैं, आज म्यांमार में क्या चल रहा है, वहाँ का मिलिट्री आपने देखा होगा ना, एक फरवरी को तख्ता पलट कर दिया वहाँ पे, ठीक है ना। तो 1950 से लेके हमारा आज तक चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ये यहाँ पे एक और काउंटर आर्गुमेंट मिलता है हमें कि बेसिक से टाइम कंज्यूमिंग था, लेकिन आज सही तो चल रहा है, लेकिन इनका क्या करें, देखो भाई होमोजेनियस कंट्री होने के बाद भी इनका देख लो, और ऐसा नहीं है कि ये उसके बाद नाइनटीन सेवेंटीज़ में दोबारा इनका constitution बना है, क्लियर। तो ये चीज़ें जो है ना, ये क्या है कि कुछ चीज़ें होती है क्रिटिक्स वाले कर देते हैं, लेकिन काउंटर आर्गुमेंट भी तो होना चाहिए ना हमारे पास।
ओके, उसके बाद इन्होंने एक चीज़ और बोली क्रिटिसिज्म में, वो ये कि जो असेंबली थी ये क्या थी, Congress डोमिनेटेड थी, Congress डोमिनेटेड थी। अब देखिए Congress डोमिनेटेड, अब मुझे एक बात बताइए, मैंने आपको स्टार्टिंग में लेक्चरिंग में क्या बताया था, उस टाइम दो मेजर पार्टी थी, मुस्लिम लीग और INC. बाकी इंडिपेंडेंस मेंबर्स थे या फिर कोई छोटी मोटी पार्टी थी, उसको हमारे फोर फादर्स इतना ना तो उनका कोई वो था फैन फॉलोइंग उस टाइम। Congress के हर जो लीडर थे उनसे हमारे फोर फादर्स इतना प्यार करते थे कि जैसे महात्मा गांधी जी हो गए, क्लियर, हालांकि वो INC के मेंबर तो नहीं थे, बट मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे महात्मा गांधी जी हो गए, Jawaharlal Nehru हो गए, सरदार पटेल हो गए, डॉक्टर बी आर अंबेडकर हो गए, वो सब इनको इतना प्यार करते थे कि हमेशा वो चाहते ये थे कि यही रिप्रेजेंट करें हमें। तो ऑब्वियस है उस टाइम पार्टी भी सिंगल यही थी, तो इन्हीं का डोमिनेट मिलेगा, तो ये काउंटर आर्ग्यूमेंट है हमारे पास, क्लियर। तो ये भी कोई वैलिड क्रिटिसिज्म नहीं है हमारे पास। उसके बाद उन्होंने बोला था कि ये बॉडी जो थी ना हिंदू डोमिनेटेड थी। अरे मैं एम क्यों बना रहा हूँ, H I N D U, Hindu dominated थी, ठीक है। अब मुझे एक बात बताइए, आज भी India के अंदर बाय रिलीजन मेजोरिटी किसकी है, हिंदूज की है। ऐसा नहीं कि और बाकी रिलीजन नहीं है, मुस्लिम भी है, क्रिश्चियंस भी हैं, पारसी भी हैं, जैन भी हैं, बुद्धिस्ट भी है, क्लियर। ऐसा नहीं कोई एक रिलीजन है। लेकिन अब एक बात बताइए, जो मेजोरिटी मुस्लिम जो टेरिटरीज थी वो आपकी ऑलरेडी अलग हो चुकी है, तो बचे कौन मेजोरिटी में, हिंदू। लेकिन अब मैंने आपको लेक्चर की स्टार्टिंग में क्या बताया था, रिप्रेजेंटेशन कम्युनिटी के हर एक मेंबर को यहाँ पे दिया गया था, हर एक रिलीजन को यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन मिला था, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये डोमिनेटर की बात हो रही है ये भी वैलिड नहीं है क्रिटिसिज्म, ठीक है। तो ये कुछ हमारे पॉइंट्स थे क्रिटिसिज्म के। तो आज का जो लेक्चर है हमारा यहीं पे ही समाप्त होता है, क्लियर। तो अब आपको मैं देता हूँ विराम यहीं पे। चलिए अब हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ। Till then happy learning, bye.